दोस्तों, आज हमारे पास एक 24 इंच का टीवी रिपेयरिंग होने के लिए आया है, जिसके अंदर 236 नंबर का पैनल लगा हुआ है। इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है ये तो ढूंढने में मुझे बहुत ही ज़्यादा मशक्कत करना पड़ा है। आपको भी दिखाऊंगा कि एक्चुअल में इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है क्या। सबसे पहले ये देख लीजिए, उसके बाद इसको रिपेयर करके दिखाऊंगा। अभी देखिए मैं इस टीवी को स्टैंड बाय से रिलीज कर रहा हूँ और स्टैंड बाय से रिलीज करने के बाद ना ही इसके अंदर पिक्चर आ रही है, ना ही इसका मतलब कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है, लेकिन इसके अंदर ना साउंड भी नहीं आ रहा है, पिक्चर भी नहीं आ रहा है, साउंड भी नहीं आ रहा है, लेकिन इसका पैनल भी सही है, बैकलाइट भी सही है। अब इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें क्या क्या स्टेप्स फॉलो करना होता है वो आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, क्योंकि इस टाइप का प्रॉब्लम जब आते हैं ना, जब नया नया टेक्नीशियन फील्ड में आते हैं तो वो सीधे के सीधे मदरबोर्ड को ही चेंज कर देते हैं। लेकिन आपको ये वीडियो अगर देख लिया आज की ये वीडियो, तो आपको कोई भी मदरबोर्ड चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेंगे, क्योंकि हम आपको एक, एक ऐसा तरीका बताऊंगा जो कि आपको आज तक किसी ने नहीं बताया होगा। और वो प्रोसेस क्या है, सबसे पहले तो हम वोल्टेज मेजरमेंट करेंगे। जो एलवीडीएस सिग्नल होता है 1.2 वोल्ट, जो कि ऑड इवन नंबर का होता है ना, वो सारे वोल्टेज आपको चेक करके दिखाता हूँ कहाँ पे कमियाँ है। उसके बाद ही आपको पता चलेगा कि एक्चुअल में इस टीवी के अंदर क्या फॉल्ट है। और जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि पैनल को मैं पहले ही चेक कर लिया हूँ कि पैनल सही है, हमने दूसरे बोर्ड से मदद से वो चेक करा हूँ। अब देखिए यहाँ पे जो 1.2 वोल्ट हमें मिलता है एलवीडीएस सिग्नल, जो zero plus, zero minus, one plus, one minus, two plus, two minus, सारे वोल्टेज यहाँ पे प्रॉपर मौजूद है। कई बार ये वोल्टेज क्या होता है कि मिसिंग होना जाने के वजह से भी हमें ग्राफिक्स नहीं दिखाई देता है। अब चलिए आपको दिखाता हूँ कि पैनल सप्लाई वोल्टेज, मतलब पैनल के अंदर जितने भी वोल्टेज हमें मिलना चाहिए। सबसे पहले तो यहाँ पे 11.89 यानी कि 12 वोल्ट पैनल सप्लाई, उसके बाद जितने भी और, और भी voltage VCC, VDD, AVDD, V on, VG on, उसके बाद 3.3 वोल्ट, सारे वोल्टेज यहाँ पे प्रॉपर है। फिर भी हमें डिस्प्ले पर कोई भी पिक्चर नहीं दिखाई दे रहा है। और बैकलाइट तो सही है, आपने पहले ही दिखे होंगे, जैसे जब मैं इसके ऊपर टैप कर रहा था उस टाइम आपको बैकलाइट दिख रहा होगा। तो अब इसके अंदर प्रॉब्लम है तो है क्या, इसको ढूंढते ढूंढते कहीं मतलब कहीं बाद बहुत देर बाद हमें पता चला कि इसके अंदर जो बायोस आईसी लगा हुआ है उसके अंदर दिक्कत हो सकता है। एक बार मेरे ख्याल में आया तो उसको चेक करने के लिए जब इसका मदरबोर्ड के अंदर बाकी जो वोल्टेज है ना वो भी हमें एक बार चेक करना होता है, वो भी आपको चेक कर लेता है, चेक करके आपको दिखाता हूँ। चलिए अब मदरबोर्ड के अंदर सही से वोल्टेज बन रहा है कि नहीं ये भी एक बार चेक कर लेता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले आपने देख लीजिए कि जो बायोस आईसी होता है उसके अंदर 3.3 वोल्ट मौजूद है, जो हमारा सॉफ्टवेयर आईसी होता है। उसके बाद यहाँ पे जो ट्रिपल वन एट आईसी लगा होता है उसके अंदर भी 3.3 वोल्ट और 1.8 वोल्ट बिल्कुल प्रॉपर है। उसके बाद हमारे यहाँ पे 1.2 वोल्ट जो होता है ना वो भी यहाँ पे प्रॉपर मौजूद है।
ये यहाँ पे देख सकते हो वन पॉइंट ज़ीरो टू, मतलब ये भी सही है। और इसके अंदर जो मेन आईसी लगा हुआ है ना, ये मेन आईसी भी बिल्कुल ओके है। अब हम क्या करेंगे कि इसका जो मेन बायोस आईसी है ना, इसको निकालेंगे और इसके जगह पे हम सॉफ्टवेयर करके एक बार देखेंगे, क्योंकि कई बार हमने देखा होगा कि ऐसा प्रॉब्लम आते हैं तो सॉफ्टवेयर के अंदर फेलियर आ जाने के वजह से भी ऐसा होता है। तो हमने यहाँ पे सिस्टम को खोल के रखा हूँ और हमारे पास R T eight zero nine H और एफ दोनों है, लेकिन इस वाली आईसी को प्रोग्राम करने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे R T eight zero nine H. तो यहाँ पे हमने आईसी को खोल लिया हूँ, यहाँ पे देखिए निकाल लिया हूँ। और आईसी को निकालने के बाद अब हम इस अडेप्टर के अंदर डालेंगे और अडेप्टर के अंदर डालने के बाद हम ये जो प्रोग्रामर आप देख रहे हो इस प्रोग्राम के अंदर डालेंगे और उसके बाद आपको यहाँ पे जो डायलॉग बॉक्स देख रहे हो वो मिल रहा होगा, इसके मदद से इसको प्रोग्राम करेंगे और आपको बताएंगे कि प्रोग्राम आपको कहाँ से मिलेंगे। तो अगर आपको सेम बोर्ड का सॉफ्टवेयर चाहिए या किसी भी टीवी का बोर्ड का सॉफ्टवेयर चाहिए तो आप हमारे ऑनलाइन स्टोर या जो हमारा वेबसाइट है Dip Electronics lab dot com वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। आपको फ्री में मिल जाएंगे, कोई भी टीवी का या कोई भी बोर्ड का सॉफ्टवेयर बिल्कुल फ्री में मिल जाएंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है और ऊपर आई बटन पर भी आपको मिल जाएंगे हमारे वेबसाइट का नाम। और अगर आप गूगल पे जाके सर्च करोगे Dip Electronics lab dot com वहाँ से भी आपको मिल जाएंगे सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने का लिंक। तो अभी हमारा सॉफ्टवेयर क्या हुआ है कि देखिए कि ये सॉफ्टवेयर कर रहा हूँ बार बार, लेकिन ये आईसी सॉफ्टवेयर नहीं ले रहा है। इसके पीछे दो कारण हो सकता है। पहला कारण यह है कि ये जो आईसी है ना, इस आईसी के अंदर कंपनी वालों ने इस तरीके से प्रोग्राम करके रखा है ताकि कोई इसके अंदर रीड और राइट ना कर सके और कोई छेड़खानी ना कर सके। दूसरा रीज़न ये हो सकता है कि ये हमारा आईसी खराब हो गया है। तो हम क्या करेंगे कि हमारे पास दूसरा इस टाइप का एक आईसी है, इस आईसी को हम अपने प्रोग्राम करके देखेंगे और लगा के देखता हूँ कि हमारा ये टीवी ठीक होता है या नहीं। तो इस वाली आईसी को भी प्रोग्राम करने का जो तरीका है बिल्कुल सेम टू सेम है, लेकिन इसके लिए हमें अडेप्टर को चेंज करना पड़ेगा क्योंकि पहला जो आईसी था उसका साइज छोटा था, लेकिन इसका थोड़ा सा बड़ा है, साइज थोड़ा सा अलग है। तो मैं उसी तरीके से इस अडेप्टर के साथ हम इस R T eight zero nine H programmer के साथ हम कनेक्ट कर देंगे और उसके बाद हम अपने सिस्टम पर डायलॉग बॉक्स पर चलेंगे। और हमने जो सॉफ्टवेयर इस वाली मतलब पहली वाले आईसी के अंदर डालने के लिए हमने अपने वेबसाइट से डाउनलोड करा था, वही सेम वाली सॉफ्टवेयर को हम इसके अंदर डालेंगे। तो अभी दिखा रहा है कि हमारा जो आईसी है वो अच्छे से कनेक्ट नहीं हो रहा है, तो हम फिर से एक बार इसको हिला के फिर से हम कनेक्ट करेंगे। यहाँ पे देखिए आईसी डिटेक्ट हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद जहाँ पे हमारा सॉफ्टवेयर रखा हुआ है उसको हम सिलेक्ट करेंगे और ओपन कर देंगे और हम राइट पे ऊपर क्लिक कर देंगे। और राइट होगा कि नहीं ये अभी पता चल जाएंगे, क्योंकि आपने देखा पहली बार कि प्रोग्राम टर्मिनेटेड दिखा रहा था, पहले वो सॉफ्टवेयर नहीं हो रहा था आईसी के अंदर, लेकिन अभी हमें पता चल जाएगा कि आईसी के अंदर दिक्कत है या हमारे सॉफ्टवेयर के अंदर दिक्कत है। अभी इसके लिए थोड़ा सा टाइम लगता है, ज़्यादा नहीं, लगभग आपको 30 से 40 सेकंड समय लगता है, तो आप थोड़ा सा वेट करिए और हमारा वॉइस ओवर सुनते रहिए। देखिए ये यहाँ पे इरेज हुआ, पहले तो इरेज हुआ, उसके बाद यहाँ पे देखिए ओके लिखा आ गया। पहले क्या आ रहा था टर्मिनेटेड, अब ओके लिखा आ गया। इसका मतलब हमारा जो सॉफ्टवेयर है वो सक्सेसफुली इस आईसी के अंदर फ्लैश हो चुका है। अब मैं क्या करता हूँ कि इस आईसी को इस एडाप्टर से बाहर निकालता हूँ और जहाँ से हमने बोर्ड के अंदर से निकाला था उस सेम जगह पे इस आईसी को मैं बिठा देता हूँ और उसके बाद देखता हूँ कि इस टीवी के अंदर जो पिक्चर नहीं आ रहा था वो पिक्चर सही से हमें दिखने को मिलता है कि नहीं। और जो प्रॉब्लम था ये भी आपको पता चल जाएगा कि इस टाइप का प्रॉब्लम सॉफ्टवेयर के इशू के वजह से भी होता है, सॉफ्टवेयर के अंदर फेलियर के वजह से भी होता है। तो चलिए जल्दी से ये काम पूरा कर लेता हूँ, यही वाला आईसी हम लगा के देखेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो कि वही आईसी प्रोग्राम करने के बाद हम इसके अंदर लगा रहा हूँ, क्योंकि जब रिकॉर्डिंग कर रहा था उस टाइम हमारा कैमरा थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया था, इसीलिए इसका रेजुलेशन सही से नहीं आया है। लेकिन आप देख सकते हो वही वाला आईसी हम इसके अंदर लगा रहा हूँ, जो पहले था वो हमने हटा के हम दूसरे वाला आईसी को लगा रहा हूँ। इस लगाने के बाद हम इसको चालू करके देखेंगे कि टीवी के अंदर जो हमारा बिना ग्राफिक्स यानी कि नो ग्राफिक्स वाला जो प्रॉब्लम आ रहा था वो ठीक होता है कि नहीं। चलिए एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए हमने प्रोग्राम वाला आईसी को यहाँ पे डाल दिया हूँ और सेम आईसी के अंदर प्रोग्राम नहीं हो रहा था, तो आप जो है ना दूसरे आईसी का भी जो सॉफ्टवेयर करके दूसरे आईसी को भी सॉफ्टवेयर करके लगा सकते हो। तो अभी बात हम चलते हैं, टीवी को ऑन करते हैं लाइन देके। ये देखिए ये वाला आईसी पहले लगा हुआ था इसके अंदर, जो कि प्रोग्राम नहीं ले रहा था, सॉफ्टवेयर नहीं हो रहा था, जिसके कारण हमारे को दूसरा आईसी के अंदर प्रोग्राम डालना पड़ा है। तो हमने लाइन दे दिया हूँ और एक बार देख लेते हैं कि हमारे टीवी के अंदर पिक्चर आ रहा है कि नहीं। तो उठा के देखता हूँ, यहाँ पे देखिए पिक्चर आ चुका है, लेकिन यहाँ पे एक दिक्कत है कि ये हमारा घोस्ट इमेज आ रहा है और पिक्चर देखिए कि ऊपर साइड नीचे यानी कि मिरर प्रॉब्लम आ रहा है। वीडियो कॉन ऊपर लिखा हुआ है लेकिन हमारा पिक्चर नीचे आ रहा है, यानी भूत जैसा हो चुका है। तो इसको ठीक करने के लिए हम सर्विस मेनू में जाएंगे और उसके बाद ठीक हो जाएंगे। इसके ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना के रखा हूँ, अगर आपने नहीं देखा है तो जाके देख लीजिएगा। मैं बहुत ही फास्ट एंड फॉरवर्ड में इसको मैं ठीक करता हूँ और आपके सामने इसको दिखाता हूँ। तो इसको ठीक करने के लिए हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना होता है, बस इसके जो सर्विस मेनू है उसके अंदर जाना पड़ता है। उसके बाद इसका जो एल वी डी एस मैपिंग का जो ऑप्शन होता है उसको हमें चेंज करना पड़ता है। तो इस वाली टीवी के अंदर जो हमारा सर्विस मेनू है वो इनपुट 1147 दबाने के बाद आ चुका है। उसके बाद देखिए पैनल सेटिंग में जाके हमने इसका एल वी डी एस मैपिंग को चेंज कर दिया हूँ और उसके बाद हमें अब मिरर ऑप्शन को चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पे मिरर ऑप्शन को चेंज कर दिया हूँ। अब हमारा टीवी अपने आप स्टैंड बाई में जाके फिर से चालू हो चुका है। आप देखिए हमारा टीवी अब ओके हो चुका है और जो उल्टा पिक्चर दिखा रहा था वो भी ठीक हो चुका है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वाली वीडियो बहुत ही पसंद आया। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आप कमेंट करके बताइएगा कि ये जो फॉल्ट है इस फॉल्ट के बारे में आपको पहले से पता था या नहीं। अगर नहीं पता था तो भी आप नीचे कमेंट करके बताइए। अगर अगर पहली बार आप इस वीडियो के ज़रिए देख रहे हो, जान रहे हो तो भी आप नीचे कमेंट करके बताइएगा। और इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा इसी प्रकार के वीडियोस आगे आने वाले दिनों में देखने के लिए। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the best.